Hello Everyone हम पिछे लेक्टर में हमने पढ़ लिया कि What is Chinese Language? और बिसिक्स of Chinese Language कि हम लोग Chinese Language क्यों सिखते हैं क्रेक्टर्स क्या होते हैं पिनियन क्या होते हैं टून्स क्या होती हैं कॉंसनेंट्स और वावल्स क्या होते हैं यह हम सब पर चुके हैं सबीक्ते होते हैं इस में वावल्स और बहुत इंपॉर्टन्ट एं प्रैनाऊचियाशन काॉंसनेंट्स की इनको इनिशाल्स भी कहता हैं इनिशाल्स भी कहता हैं होा हो पो फो अ मिआ होड़ łkheus को षー तर-न, ल, को, ख, ख , पृच्य, शी, शी रज़ दिख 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 यू ठीक है और हमने लेसन नमबर बन भी पर लिया जिसमें हमने निहाओ निहाओ वो ये हन निनम शेशे निहाओ निहाओ में यह हमने लेक्टूर वन में पढ़े थी basic conversation आज हम पढ़ेंगे lecture two जिसमें हम लोग new words पढ़ेंगे सबसे पहले और उसके बाद कुछ conversations है in related हम पढ़ें तो पहला word है नहीं ठीक है जैसा कि मैं आपको बता चुक्त क्योंकि इसके उपर थर्ड तॉन है थर्ड तॉन जो है बिसिकली कंबिनेशन है इसका थो दो तोन का और वह डो टॉन चूर्ड तोंस कोट्स है यह जो है इसमें falling tone भी आती है plus rising tone भी होती है तो यह बहुत important है इसको pronounce करना tones को tones की importance कहा है वो हम पिछलेक्टर में हमने देख लिया है tones इसलिए important होती है कि अगर हम tones भी डालेंगे तो meaning change हो जाएगा जैसे एक word है च्याओ च्याओ एक word है अगर इसके उपर आप tones change कर देंगे तो meaning change हो जाएगा यह मैं अदर लिख लिए हूँ च्याओ च्याओ के उपर अगर यह जो है हमारे पास तुबी पॉल्ड के sense में है ठीक है तो इसके उपर एक के उपर क्या है और के उपर falling tone है ठीक है तो falling यह विली falling tone है तो इसका मतलब होता है to be called ठीक है अब एक च्याओ है जिसके उपर third tone है एक के उपर तो इसका मतलब क्या हो गया teach तो tones change करने से अक्षर रवाद meaning change हो सब words के लिए नहीं लेकिन mostly words के लिए meaning change हो जाते हैं इसलिए pronunciation बहुत important है ठीक है जो हमारे पास है पहला word नी नी का मतलब होता है यू अगर हम इस नी के साथ मन आड़ कर देंगे नी के साथ हम क्या एक करेंगे m, e and man नेमन तो नेमन का मतलब क्या हो जाएगा नीमन का मतलब हो जाएगा you नीमन का मतलब you यानि कि अगर रॉमन में बात करें तो इसका मतलब हो जाएगा तुम, ठीक है, तुम, इसी तरह अगर वा है, वा, थर्ड तोन के साथ, इसका मतलब है I and Me, ठीक है, अगर वा के साथ मन एड़ करते, वा प्लस मन, तो यह किसके इक्वल हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, वी, अस, वी या अस के इक्वल हो जाएगा, मतलब के, हम, सब, अगर रोमन में देखा जाएगा, थीक है, वा, वामन, इसी तरह हमारे पास था है, अच्छा जो था है, अगर यह फीनियन में देखा जाए, तो वो सेम करेक्टर है, मेल और फीमिल के लिए, ठीक है, मेल और फीमिल के लिए, जो है, वो सेम करेक्टर है, हमारे पास, तरह हमारे पास, था है, नहीं क्युक्क करेए, अच्छा था है, था, एक्उपर तो हमें से कैसे परनादेखा है, अच्छा, भृट टोन को हम इस तवर अए करंपस करते हैं कि हमारी आवास बिल को स्रेट जाती है इसे अगर फ॥ेंइन में बात करें तो मेल पीमेल दोनों के लिए यूज होता है uh male और फ्षीमेल दोनों के लिए यह करेक्टर यूज होता है था स्वाड़ी यह फीनियन यूज होता है लेकिन इन दोनों को करेक्टर डिफरिंट हो जाएगा यहां पे अगर यहां पे यह वला करेक्टर है इससे हमें बोलने में देख रीडिंग में हम अगर पाल लिखा होगा तो इसका मतलब है कि यह मेल के लिए यूज हो रहे हैं फी कि दिध्रिंग के बाद आएगी करेक्टर हम देखें घरिंगे तो पर करेक्टर डिफरनट होगा तो अगर मेल है यह फीमेल है तो हम उसको फाग ही पूलेंगे अधंद ऑर से लिए तो यह male के लिए यूज हुआ है इसलिए he or him लिपनाव है ठीक है अच्छा अब they or them के लिए कि they all जब plural की बात होगी तो हम था के साथ क्या लगा देंगे था के साथ add करेंगे हम man तो ये क्या बन जाएगा था मन था मन they all them था मन था मन दर्श था मन दर्श दो इस particle helping particle next word है च्याओ again मैंने आपको पताया था एक उपर falling tone है again मैं बता रही हूँ अगर tone आप change करेंगे तो meaning chain होड़ेगा च्याओ क्यूंकि J की pronunciation Chinese में J की sound देते है G की sound देते है G नीशन में हम पढ़ चुके हैं तो ये क्या word होड़ेगा च्याओ च्याओ to be called fourth tone के साथ fourth tone को हम हमेशा थोरा सब्सक्ति के साथ pronounce करते हैं च्याओ च्याओ repeat after me च्याओ च्याओ ओके to be called नेक्स्ट वर्ड है जो एस एच की आवाज होती है sound को श की श की श की तो यहाँ पे जब ये श की sound next हमारे पास फाइनल्स के साथ connect होगी initial direct tone के साथ connect होगी तो ये क्या sound देगी श मा श मा वैसे ये श मा है लेकिन जब हम इसे pronounce करेंगे तो हम इसे pronounce करेंगे श मा श मा श मा रैसीं compression साथ है आपने नोट किया इससे के उप्र रैसीं साथ उन्ञ के साथ आवाज को हम यहूँ उपर लेके जाएंगे श मा श मा और म के उपर कोई होई टोन दी शम्म को मतलब है what ठीक है नेक्स वोर्ड है means अब आई के उपर आप में देखा है यह basically आई नहीं है Chinese में इसको ई प्रणाउस करेंगे आई को ई बोलते हैं आई नहीं बोलते हैं तो इसके उपर sometimes आई के उपर लोग डॉट डालते हैं उपर कौन सी टोन है ईसको कैसे प्रॉट करेंगे means means एसको उपर नहीं करते है Chinese में इसको क्या प्रॉनस करते है इस क्या टॉन है जो हम इसको थोड़ा सपती के साथ पर नाउंस करेंगे इस आई क्यो पर कोई टॉन नहीं है तो इसलिए डॉट लगा वैंगर आए क्योपर टॉन होगे तो डॉट नहीं लगता रंशर ठीक है, next word है, काव, शिंग, असल में जो जी है, इसकी sound जो है, वो क की sound है, गाव की sound नहीं देगा, ये क की sound देगा, क की, तो काव, काव, फ्लैट टोन है काव, and next word है, शिंग, एक्स की sound है, शिंग, क्योंके IQ पर कौन सी टोन है, फोर्थ टोन है, काव, शिंग, काव, शिंग, काव, शिंग, काव, शिंग, और अगर जल्दी के साथ बोला जाए, काव, शिंग, काव, शिंग, अब ये एक important है, line, जो हर किसी से मिलने के बाद बोली जाती है, विसे हम लोग इंग्लिश में कहते हैं, निहाओ, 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 नेक्स जो परसन होता है, वो बोलता है, निहाओ, फिर वो बोलते है, निहाओ, मा, how are you, जो दूसरा होता है, वो खन हाओ, I'm good, निना, और तुम कैसे हो, आके से जो पहला बंदा होता है, वो ये खन हाओ, मैं भी ठीक हो, शिय शिय, फिर वो ब English में एक संतेंस है Nice to meet you तो यहां पर रन कियो पर इर कियो पर कोंछी टोन है इर कियो पर फोलिंट खोन है तो रंशि नि हन काओ शिंग Nice to meet you. Repeat after me. रंशि नि हन काओ शिंग रंशि 2020 काओ शिंग शिंड़ शिंग से लो मैंने आप लोगों को बताया था कि जब दो थर्ड टोन आ जाएंगी जब हमारे पास दो थर्ड टोन आती है प्रटोन और नेक्स्ट वर्ड पर भी पंजेक्टिफ थर्ड तोन आ रही है तो वो किसमें चानवर्ट हो जाएगी वर्स टोन होगी वो राइजिंग टोन में और जो नेक्स्ट टोन होगी वो थर्ड टोन ही रहेगी और थर्ड टोन को आप कर्व टोन भी बोलते हैं कर्व टोन चेक है यह रूल है जो इंपोर्टन है जो यह हाईलाइट हुओ वह है संटेंस यह यह कह बिसकली इस पर आते हैं ने जाओ शम मिंग्स ने जाओ शम मिंग्स वट इस यूर ने ने नी मीन्स अगर वर्ड वर्ड मीनिंग पर आएं नी मीन्स यू ठीक है चाओ तुभी पॉल चाओ तुभी पॉल शम्मा शम्मा मीन्स वट ठीक है यह question है आपका नाम क्या है ठीक है अब इसका answer कैसे करना है वाच्याओ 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 अब जैसे मेरा नाम समीरा है तो मैं यहां पर बोलूँ कि वाच्याओ समीरा अच्छा अगर चाइनिज में नेम देखा जाए चुके हमारे जो नाम हैं वो इसलामिक नेम्स हैं तो मैं नहीं आपको बोलूँ कि आप अपना नाम जो है वो चाइनिज में जैसे मेरा नाम समीरा है तो अगर चाइनिज में मेरा नाम बोला जाए तो वो समीला बन जाता है जो जिससे उसका मीनिंग चेंज हो जाएगा तो मैं आपको यह रेकमेंड नह वो कोई चाइनीज नेम रखें जैसे मेरा चाइनीज नेम है वांग रो यू मैं अपने नेम के इधर प्रीनियन लिख रही हूं जैसे मेरा नेम है वांग रो यू यू का चो करेक्टर है वो बैसिकली शायू चाहिए अपना ये मेरे जो चाइनीज नेम है वो मेरी मैम है विए सब्सक्राइब करमाने वो जे मेरा नेम के चाहिए था तो मुझे ये पसंद है वैसे मैं और भी नाम रखेती थी लेकिन एकामया मेरे मैम है रिकमेंड किया था तो अगसा लगता है अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं आप लोग कोई नीम रयक्रमेंग रहु झाल्म इसमी को आम पकलास में रयक्स कर आप लेगें आप लोग आपको sites आप नेक्स लेक्ष्टिर में या आरगर नेक्स स्ग्राइब हमारी और नेक्सलों क्लास होगी अगर आप लुझ की अठोरेकर काला व्हों आप को ने गोने सक्टझन करे देखें आप लिए डोट आप पता होना चाहिए आप कोई लेक्टर नमबर थ्री लेक्टर नमबर थ्री में हम क्या पढ़ेंगे न्यू वर्ड सबसे पहले पढ़ेंगे फिर हम कुछ रिलेटिव पॉस्टिन आंसर है वो करेंगे फिर्स्ट वर्ड था मैं आप लोगों बता चुके हूं कि था अगर फॉनाटिक्स में जखा जाए फिनियन में तो फिनियन में इसका जो मीनिंग है वो क्या है He और She दों के लिए था ही उखा लेकिन अगर करेक्टर पर जाएं तो यहां पर जो करेक्टर है मेल का करेक्टर तो यही की बात कर रहे थीक था नेक्स्ट वर्ड है शिर प्वॉर्थ टोन के साथ अब अगेन मीनिंग अब शिर जो है हमारे पास वर्ड इसके उपर अगर tone different कर देंगे तो meaning change हो जाएगा, एक share आता है आपकी counting में, counting में जो share है word, share, ठीक है, counting में जो share word है, वो उस पे हमारे पास falling tone नहीं होती, ठीक है, उसका मतलब होता है 10, और यहां पे जो share है, इसके उपर falling tone है, इसका मतलब क्या है, कि is MR, यानि यह helping word के लिए use हो रहे है, is MR, share, था share, he is, ठीक है, next word है हमारे पास share, share, s-h-e-i, basically यह e नहीं है, चाइनिज में इसको a की sound है, यह, तो इसके उपर rising tone है, ठीक है, तो इसको कैसे pronounce करेंगे, share, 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 ठीक है, अवाज आपकी ऊपर जाएगी, rise करेगी, next word है, लाउश, अब आप देखें, अ पे जो sound है, वो curve है, तो इसको हम curve sound के साथ pronounce करेंगे, और यहां पे अ पे जो sound है, और पे जो, यह tone है, वो flat tone है, तो इसको कैसे pronounce करेंगे, लाऊश, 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 ठीक है, लाऊश, वो शिर नेमन दा लाऊश, I'm your teacher, वो शिर नेमन दा चुम्वन लाऊश, I'm your Chinese teacher, लाऊश, नेक्स वड़ है, शोए शं स्टूडेंट, यह क्योंकर rising tone है, शोए, शोए, अच्छाह जहां पे भी श्वे और यूज होगा, with rising tone, ठीक है, rising tone का खाशाल रिखने है, क्यूंकर tone changed meaning change, टो श्वे जहां पर भी वर्ड यूज़ होगा वो रिलेटने टू स्ट इस्टडी होगा ठीक है श्वे शंग ठीक है next word है श्याओ चांग अब यह श्याओ पर फोर्ट रोन है तो हमने से सब्सक्राइब साथ प्रिंसिपल होता है यह पी एल ए नहीं है यह पी एल है प्रिंसिपल पी आर आई एंसी आई पी एल इवला प्रिंसिपल नहीं होता इसका मतलब है रूल ठीक है इस प्रिंसिपल का मतलब है के हैट आउफ स्कूल तो यह वह वाला प्रिंसिपल है और इसके स्पैलिंग है पी आर आई एंसी आई पी एल ठीक है नेक्स्ट वर्ड है थांग शर्ड यह जो वर्ड है हमारे पास इसका मतलब है प्रिंसिपल तो प्रिंसिपल तो अब तों के उपर कौन सी ती के साउंड होती है वह हमेशा थ की साउंड होती है ती जहाँ पर भी आएगा तो हमने क्या प्रिंसेशन देने है थ थ थ T and H T Thong Shi Thong O के उपर O इसके उपर क्यों से tone है? Rising tone है Thong Shi और I के उपर falling tone है Thong Shi Pulli Thong Shi तेक है? Xiao Chang Thong Shi Pulli Next word है Hang You P के जो sound होती है वो हमेंशा H Hang You Hang You ठीक है? तो Hang You का मतलब है Friend Hang You Washer Ha Da Hang You I am His Her Friend To Hang You ठीक है? Next word है Next word है Thong U Thong U O के उपर rising tone है Thong और U के उपर हमारे पर Basically हम Chinese में इसको U नहीं बोलते यह U नहीं है यह क्या है? U है ठीक है? Mood U तो यह U word है ठीक है? U के उपर flat tone है Thong U Thong U Thong U इसका मतलब हो गया Roommate ठीक है? Roommate को कहते है Thong U Next word है Shrpushr अच्छा Shrpushr इससे पहले एक word में यहां पर आपको बताना चाहूंगी Shr Shr का मतलब होता है Yes Shrda Shrda का भी यही मतलब होगा Same Shrda laoshe How the laoshe Shrda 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 का मतलब भी Yes यह हम लोग बोते हैं न जैसे Roommate नुर्दी में G तो यह इसका मतलब हो गया G अच्छा इस sense में Shr Yes Shr laoshe जैसे हम कहते हैं Yes teacher Yes teacher को हम कहते है Shr laoshe Shr laoshe Laoshe क्या है Laoshe Teacher को बोलते है Shr का मतलब होगा Yes So Shr laoshe means Yes teacher Shrda laoshe Okay teacher तो यह Okay के sense में भी Okay के sense में भी Use होता है अब यहां पर जो word है वो है Shr Pusher ठीक है यह बहुत important है कि Chinese में concept है ऐसा है यह नहीं है Yes or no ठीक है Yes or no ठीक है Shr Pusher Yes or no क्यूंके Shr का मतलब हो गया Yes और इसके साथ अगर हम पू पू लगा दें पू का मतलब हो गया Not अगर Simple पू देखे न तो पू का मतलब होता है No Not ठीक है No Not के sense में हो गया और अगर Pusher ठीक है Pusher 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 का मतलब हो गया Shr तो हो गया Yes अब Shr के साथ अगर पू लगा दें Start में तो इसका मतलब क्या हो गया Pusher No Not Again इसका भी मतलब हो गया No and Not के sense में Pusher ठीक है Pusher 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 भी Not है Pusher भी Not है और Shr Pusher का मतलब क्या हो जाएगा फिर Shr का मतलब हो गया Yes ठीक है तो अगर Shr Yes Next Line अगर देखें आप Shr का मतलब हो गया Yes ठीक है और इसके साथ अगर हम अटाच कर दें Pusher तो इसका क्या मतलब हो जाएगा Yes और No और No या Not ऐसा है याने Shr Pusher था Shr Laos Shr He is a teacher Shr Pusher Yes or Not क्या वो teacher है या नहीं है He is teacher Yes or No तो यहाँ पर yes और no Shr Pusher के seconds तो यहाँ परślुड के ये नहीं है houses इसका मतलब हो और लेकिन उससे पहले आँ मैं इसको रेस कर देते हैं ठीक है ओके नेक्स्ट है हमारे पास क्वेस्टन नमर वन था था शिर शै था शिर शै वो इस ही क्योंके था का मतलब होगे ही शै का मतलब हो गया इस और शै का मतलब क्या हो गया शै फूर थाशर शै ठीक है तो आंसर क्या आएगा थाशर ही इस ही इस लाशर ही इस क्या है यह फॉर एजेंपल अली है ठीक है ही इस अली और फॉर एजेंपल ही इस आईशा ठीक है तो थाशर शै अगर कोई एक बंदा जो है वो पॉस्टन करता है आप लट सपी कहलें अली जो है वो बरसंकरता है थाशर शै तो अगे से साला रिप्लाय करती है थाशर का समीरा ठीक है थाउचर हम्जा तो वो बता लिय है कि अधि और शी इस i7 कै आहे वह मुझा है अली है बता लिए आज़े के वो कोन है ठीक है थाशर शय वो इस ही रिपीट आप्टर में थाशर शय थाशर शय थाशर ताशर अली थाशर हमजा कोई भी हो सकता है झेँक है नेक्स्ट है, next line पे आ जाएं था, शृ, लाव, शृ, मा, अब जो मा का वर्ड है again, जो हमारे पस M A मा, without tone, इसके ओपर कोई tone नहीं है, without tone है, neutral है ये ठीक है, तो इसका मतलब है, ये questionaire particle है, question के लिए use हो रहे है, तो question के लिए मा use हो रहे है तो यहां पर मा जो है वो question के लिए उज़ हो रहा है था शिर लाउ शिर मा तो इसका मतलब यह हो गया कि यह question है जब भी मा उज़ हो रहा है तो understood question है अब वो next क्या पूछ रहा है था का मतलब आपको बता है he or she अब चुमकि यहां पर character कर ही का लिखाव है तो इसका मतलब वो ही की बात कर रहे है था शिर शिर मेंज इस ठीक है लाउ शिर लाउ शिर किसे बोलते हैं टीचर को टीचर के लिए क्या वर्ड यूस होता है चाइनेज में लाउ शिर ठीक है था शिर लाउ शिर यहां पर एक और यूँ भी लिख सकते हैं वो पूछ रहना क्या वो टीचर है तो आप question करते हैं कैसे answer करते हैं येस शिर आप answer करेंगे शिर उसके बाद कॉमा ठीक है शिर था शिर लाउ शिर ठीक है था शिर लाउ शिर ठीक है था शिर लाउ शिर यह आ यह वह सकता है वह teacher नहीं अगर वह teacher नहीं है तो फिर आप कैसी आशर करेंगे था पूश लाउश था पूश लाउश था पू के उपर कौन सी टोन है और था के उपर फ्लाइक था पूश लाउश था शुए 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 शु आपके लिए दुबारा यह सारे वर्ड रपीट कर देजिए हूँ फिर्स्ट वर्ड है था नेक्स्ट वर्ड है शिर शे लाउ शिर शेशं श्याओ चांग थौंशिर थौंग योग थौंग वूग शिर पुश था शिर शेए था शिर यहाँ पर आप बोल सकते हैं अली यह जुछ भी ठीक हैं जो नाम है बंदे का वो बोलने आपने था शिर समीरा था शिर लाउ शिर्मा Is he a teacher? था शिर लाउ शिर He is a teacher था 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 पूश लाव श थाश श्वेशंग ठीक है यह कुछ न्यू वर्ड्स से वकैबलरी और पॉर्सन से हम यहां पर कुछ इन्हीं वकैबलरी वर्स को यूज करके कुछ और संटेंस भी बना सकते हैं जैसे मैं यहां पर मैं नंदूट मैं एक वर्ड्स कर सकते हों था ईूज कर सकते हों श्र उजकर सकते हों तर्स चौड र pics में नेट नहीं अब मैं हेओ एक सेंटेंस लिखने रहें चैनीश में थाशर नीद द जो है वो helping particle है post of yes के तोर पर use होते है तुम्हारा तुम्हारी नीद मेंस तुम्हारा या तुम्हारी ठीक है नीद थाशर नीद लाउशर थाशर नीद लाउशर मा या थाशर नीद लाउशर मा यहाँ पर अगर हम दा हमारी मर्जी है अगर हम ना भी डालें तो इसका यहीं मतलब होगा से मतलब होगा अब इसका क्या मतलब होगा था means he or she शिर is an r के लिए उस होता है नी जो है तुम या तुम्हारा नीदर तुम्हारा या तुम्हारी नी तुम लाउशर means teacher और मा is used for question था शिर नीदर लाउशर मा तो इसका answer इसका meaning क्या हो जाएगा इसका meaning हो जाएगा क्या ये तुम्हारी teacher है तो आप इसका answer क्या कर सकते हो या तुम्हारी तुम्हारी हो सकती है या तुम्हारी तुम्हारी हो सकती है तुम्हारी तुम्हारी नहीं हो सकती अगर तुम्हारी तुम्हारी हो सकती है अगर तुम्हारी तुम्हारी हो सकती है तो क्या बोलोगे शिर शिर और मा जो है, हो ओमेट हो जाएगा, मा निराल लेंगे, ठीक है, यह आप लिखोगे, यह आप लिखोगे, यह आप आंसर करोगे, फूश, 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 था फूश, वह दूश, फूश, वह दूश, लाउश, ठीक है, और था शूश निदे लाउशर मा, आप यह भी कोस्टिन कर सकते हो, एक कोस्टिन तो यह था ना, हमारे पास कोस्टिन, ठीक है, और यह आंसर सते, अब एक कोस्टिन आप यह कर सकते हो, ता शब भुश, फूश, फूश, घा शब, भुश, पूश, अचवे, पूश, पूश, उए जदे कोस्टिन के दिसे की णाहते हो, पूश, पूश, नि भुश, लाउश, यहां पर आप मा भी लिख सकते हो था शर्पुशर नीदा लाउशर मा या था शर्पुशर नीदा लाउशर लेकिन अगर मा लगा दें तो वह ज्यादा एप्रोप्रियेट है संथा थीक है हम शर्पुशर का यूज कर सकते हैं बात में हम लोग योग मेयो पढ़ेंगे पट अभी हमने जो नियू वकाबली वर्ट परें उसमें से हमने वर्ट यूज करना है निस्र ुशेशंग मां ठिक है अब मैं एदर लिखते हम यहां पे निस्र नि स्टूडेंट शेशंगर मां इस तरह हम लोग और सेंटेंस भी बना सकते हैं यूवर्स को यूज करके जिसे श्याओटाउं ठाक है थांग शियर ठीक है आपर सबसेंपल संप्टेंस बनाने अब मैं आपसे पूश गार सेंपल संपल्स जयर थाशिष थाशिष ठेक है यहां पर एक मैं आपसे अगर गया करता शियर तो इसका आंसर आप क्या देंगे इसका आंसर आप PARTY को रहीं यहाں पर आप कह सकते हूं यह कररें यह पना है तॉंग Google बध्यम है लोट्प संपुप न tablespoon तो та यकिक सकते हो यहां पर थाट शवर वो क्या है भूमेट है थाशर भंग्यो थेक है है में थाइनी पूंचेप्ट एक का बॉइफ्रेंड का तो जहां पे भी फ्रेंड या बॉइफ्रेंड की बात होगी तो हम उसको कैसे बोलेंगे अगर गर्ल फ्रेंड की बात करेंगे तो वह हमारे पास होगा यू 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 होता है डॉटेट यू ठीक है इसके ऊपर दो डॉटस होता है यू फांग यू फांग यू फांग यू फांग मेंज गर्ल फ्रेंड ठीक है क्योंकि जो है वो नॉन मुसलिम है तो उनके हाँ पर यह concept होता है girlfriend और boyfriend का और male के लिए क्या उसे नान भांगयो ठीक है तो यह आपकी vocabulary आपको बता हूँ अचाहिए यह boyfriend के लिए यूज़ होता है word ठीक है new भांगयो girlfriend नान भांगयो boyfriend ठीक है और simple भांगयो means friend और जो आपके पास है new इसके उपर यह वाला dotted जो है वो यूज़ होता है word जो नी है ना word उसके साथ dotted you है वो मैं आपको बताती है अपकी एकाइ आपको दोगुश बताती है वो यूज़ है के वोज़ होता है पजके झापश़ है गयँ आपको है और यह, गयँ गूज़ है दॉर्टेट यूर यूज़ होता है यह यह करेक्टर जो है वो फीमेल तिली यूज़ होता है फीमेल नीर नीर और मेल तिली नान ठीक है एन एन नान ओके नेक्स्ट हमारे पास नेक्स्ट प्रेक्टिस है हमारे पास जैसे मैंने आपको न्यू सेंटेंस की प्रेक्टिस कर वाई इस तरह आपने क्या करना है जो न्यू वर्ड्ड्ड हैं वो सारे याद कर ले mythical ऐसे याद करने के बाद आपने न्यू वर्ड्ड की प्रेक्टिस करनी है पहले आप लेकिन शरत ही है कि आपको पहले नियु वोकाबलिरी वर्ड आने चाहिए उसके पात आपने उन वोकाबलिरी वर्ड को यूज करते हुए डिफरेंट सेंटेंस स्ट्राइ करने है यहां पर कुछ पोकन प्रेक्टिस है नीमन हाओ अब मैंने आप लोगों को एट वर्ड सेंटेंस करवाया था नी हाओ का मतलब होता है हेलो जी नी हाओ का मतलब हो गया हेलो अब यहां पर हमारे पास क्या है नीमन नीमन का मतलब क्या हो गया प्लूरल यह मैं आपको करवा चुक्यों नीमन प्लूरल के लिए यूज होता है तुम सब ठीक है तो यहां पि नीमन हाओ के लिए नी स्वारी म्झै नि प्लुस बन इसको ठुच त। मुल्मल विख मेंस यू बू बू लू रू यह निके तुम तुम सब तो नीमन हाव का मतलब क्या हो जाएगा नीमन हाव का मतलब होगा हेलो एवरी वन ताथ्या हाव नीमन हाव तो यह दोनों सेम यहाँ पे नीमन हाव के लिए हम दो वर्ड यूज़ कर सकते हैं कौन कौन से एक तो हमने नीमन हाव यूज़ किया एक तो वर्ड यह हो गया एक हम लोग यूज़ कर सकते हैं ताच्या ताच्या हाव नीमन हाव जैसे मैं क्लास मेंटर होती हूँ और आप लोगों मुझे कहते हो नी हाव लाउशर मैं एक होना एक बंदी हूँ तो एक टी-शिर होगी तो आप मुझे बोलोगे नी हाव लाउशर लेकिन जब मैं इंटर होँगी और बहुत सरे स्टूरेंट्स हैं तो मैं क्या बोलूँगी नीमन हाव और यह मैं कहूंगी तो यह difference है नीमन हाव में और नी हाव में सारे लोगों पे लिए यूदर होता है और नी हाव एक बंदे को हलो करने के लिए यूदर होता है नेक्स्ट है वाच्याव डैश वाच्याव वां जो यू और चाओ मैं कहलाती हूँ तुबी कॉल की संस में ही उताता है ठीक है चाओ तुबी कॉल्ड नेक्स्ट है वाशर स्वेशंग यहां पर आप लोग वौिशर स्वेशंग की काई है वाशर मेनिंग मश्यूश्यूशंग का मीनिंग है Student यह कहा है, यहां पर इसकती हूँ वौर्शर लाउशर मैं लौर्शर के जगा बोल सकती हूँ और नेक्स्ट वैरी इंपोर्टेंट लाइन रन्षर निमन हन्ताउशिंग अब आपको दो अगर अगर कोई आपको बोले हन्ताउशिंग अब निहां पे सिंगल वर्ड ये संटेंश भी बुले सा सकते हैं नाइस तु मीट यू ठीक है आप वैरी हैपी तु मीट यू प्लीस तु मीट यू जो नी है वो एक बंदे के लिए यूज और ठीक है नहीं एक सिंगल बंदे के लिए लेकिन अगर मैं बहुत सारे लोग होंगे तो मैं कहूंगी खंताउशिंग रंशिर नीमन तो मेरा क्या होगा फिर लाइन खंताउशिंग आप सबसे मिलके बहुत खुश्य हुई रंशिर नीमन ठीक है ये दो सिंटेंसिस का भी सेम मीनिंग है और या फिर आप बोलोगे रंशिर नीमन खंताउशिंग ठीक है या फिर आप क्या बोलोगे रंशिर नीमन खंताउशिंग या आप बोल सकते हूँ रंशिर नीमन की जगा रंशिर नी ठीक है यहाँ पर मैं लखते हूँ रंशिर नी कंताउश्ञ धव रंशिर नी छंताउशिंग ठीक है रंशिर नीमन खंताउशिंग खंताउशिंग अगर नीमन की लिगव बोलोगे यहाँ दोंताउश हा मीनिंग सेन भी है खंकाउशिंग रंशर नी ये रंशर नी खंकाउशिंग ठीक है कुछ लोग खंकाउशिंग रंशर नी भी बोलते लेकिन ये इतना अप्रोप्रेट नी है जो अप्रोप्रोप्रेट है वो क्या रंशर नी मन ये रंशर नी खंकाउशिंग लास्ट में share share थैंक्यू को क्या बोलते हैं share share ठीक है यह आप लोग कहा सकते हो यहां पर share share लौुशर ठीक है तो स्ट्रक्ट में आप प्रइजग को कह सकते हो यह बोल सकते हूं एक सकते हूं यह बोल सकते हैं प्रक्टिस के लिए तो इसको मैं रेस कर लेती हूं यह रेस हो गया अब आप लोगोंने करना क्या है लेक्ट्र वन पर जाते हैं लेक्ट्र वन पर जो वर्ड्स हैं आपने इनको यूज करते हूं आपने पहले वर्कैबरी याद कर लेनी हैं और फिर निव वर्ड्स निव सेंटंसिट बनाने हैं जो इन इन रेलेटेज वर्ड्स है जिससे निहाउ निहाउ अकठे होगा तो हेलो हो जाएगा ठीक है लेकिन निहाउ अगर शैपरेट होगा तो यू अगर separate होगा तो इसका मतलब है good, walk, यह, और यह खिंध हाओ यह कुछ का institutional practice है वर्जिहां से a जो है वह कहता है नहीं how, b जो है वह कहता है नहीं how तो next a जो है वह नहीं how, maa कहता है, b जो है वह कहता है वह खिंध हाओ नीना नीना का मतलब हो गया वर्ट अबाउट यू पॉर्शन के लिए वह ये खन खाओ आयम फाइंट तो शिय शिय ठीक है लेक्षर टू में कुछ नुव वर्णे कि आपने अपने नाम कैसे बताना है वाचिया और समीरा नीचाओ शमा मिंग्ज आपने प्रैक्टिस के लिए क्या करना है है तो आवात इप्रे एक्सेंट जैसे चानी के एक स्पास्विक एक्सेंट हैं अप में जैसे इंग्लिश के accent होता है पंजाबी का एक accent है चाइनीज का एक accent है इस तरह उर्दू का accent है तो accent बहुत important है इसलिए pronunciation पर आपने बहुत इसको cover करना pronunciation को अपने लाजमी करना है तो यह कुछ निव वर्स थे जिसमें हमने singular और plural पड़ा नीक जो है वो singular है और नीमन जो है वो प्लूरल हो जाएगा इसी तरह वो सिंगुलर है वो मन प्लूरल है और था सिंगुलर है था मन प्लूरल है ठीक है फिर हमने जो है वो नीच आओ शमा मिंग्स वट इस यूर नेम वाच आओ वांगर यू ठीक है रंच नीखन काउशिंग एक ने थीक है इंपौर्टन्न सेंटेंस है जो अक्सर चाइनिज हर चाइनीज ये लाइन बोलता है जब को यह द रहुआ है तो यह लाइन बोलता है जिए ठीक है रंशर्ण्सुर्णि आपसे मिले के रंशर्णनी जांद का बिसीकलिया मतलब होता है तु लो जानना आप से मिलके बहुत खुशी हुई है नेक्स लेक्टर 3 में हमने पढ़ा कि कैसे पूछना है कि आप फोन हो और आप टीचर हो या आप क्या हो शिर्पुशर का हमने हमने था पढ़ा गी और शिर्पुशर के लिए यूज होता है अपुशर टीचर को कहते हैं श्वेशंग स्टुडेंट श्यावट टांग प्रिंसिपल थांग्शर को लिए फंगयो फ्रेंड थांग्वू रूमेट श्र्पुशर हमने श्र्पुशर का यूज देखा और पुशर किसे कहते हैं और सिंपल पुशर पुशर भी नूज और यूचे आब टाै। यूचे छाह तरीकेशेक्र एंत तरीकेशेक्श बोला जाते हैं वह देखा हमने और ज्यादा अप्रॉप्रियेट कौन सा है वो भी देख लिया बस यह आज के लेक्शर में था और नेक्स्ट लेक्शर में हम फिर मिलेंगे ओके अल्ला प्रस